अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, it's Khawar Khan पर खुश आमदीद। tere bin drama अगले किस्त का प्रोमो नशर कर दिया गया है, जिसमें आप लोग देखेंगे कि मुर्तसिम और मीरब कहीं जाने का प्लान बना रहे होते हैं। मुर्तसिम तो खामोश होता है, लेकिन मीरब अपने वालिद के साथ बात शेयर कर लेती है, जिस पर मीरब का वालिद नाश्ते के टेबल पर बैठकर मीरब से पूछता है कि हाँ आप बोलें, आप कह रही थी कि हम लोगों ने कहीं जाना है, जिस पर मीरब उसे कहती है कि हाँ हाँ वो मुर्तसिम और मैंने कराची जाना है, जिस पर उसका वालिद उसकी तरफ काफ़ी गुस्से से देख रहा होता है, जबकि उधर हया मीरब को बिल्कुल सुकून से रहने नहीं देती और वो मौका पाते ही मुर्तसिम और मीरब के दरमियान होने वाला एग्रीमेंट के पीछे उसके कमरे में पहुंच जाती है, जबकि मीरब की मुलाजमा ये सब कुछ आकर मीरब को बता देती है, तो उस पर मीरब काफ़ी परेशानी की हालत में अपने कमरे की तरफ भागती है, लेकिन हया वो एग्रीमेंट हासिल करके वापस आ चुकी होती है, जबकि इधर हया वो एग्रीमेंट सबको पूरे घर के सामने दिखा देती है, तो उस पर मुर्तसिम का वालिद और वालदा काफ़ी गुस्से में मीरब को बोलते हैं कि ये आपने क्या किया है, जबकि मुर्तसिम की वालदा उठकर उसे कहती है कि निकाह के दरमियान जो आप उठकर गई थी, आप ये सब कुछ करने के लिए गई थी, जिस पर मीरब काफ़ी परेशान और खामोश दिखाई दे रही है। मीरब मुर्तसिम को बोलती है कि अभी आप वो एग्रीमेंट फाड़ दे, जिस पर मुर्तसिम उसे कहता है कि वो मैं नहीं बल्कि आप खुद फाड़ेंगे और मुझे उम्मीद है कि किसी न किसी दिन खुद आपको एहसास होकर आप इस एग्रीमेंट को फाड़ देगी। जबकि उधर हया अभी मीरब का मोबाइल उठाकर उसको देखने की कोशिश करती है, तो उस पर मीरब उससे अपना मोबाइल वापस मांगती है, लेकिन हया ऊपर सीढ़ियों की तरफ भाग जाती है और मीरब उसके पीछे पीछे सीढ़ियों पर जूं ही कदम रखती है तो हया वहां पर तेल छिड़क चुकी होती है, जिसकी वजह से मीरब का पाँव स्लिप होकर वो नीचे गिर जाती है और हया काफी खुश दिखाई दे रही है। तो नाज़रीन, आप लोग के ख्याल में क्या मीरब की जान बच पाएगी या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।